इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। AF 200 Tablet का इस्तेमाल मुंह, गले, योनि और शरीर के अन्य हिस्सों जैसे नाखूनों और पैर के नाखूनों के फंगल इन्फेक्शन के इलाज के लिए किया जाता है। यह कवक कोशिका झिल्ली को नष्ट करके कवक को मारता है, जिससे कवक के विकास को रोक दिया जाता है। AF 200 Tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लिया जाना चाहिए। इसे पूरा निगल लिया जाना चाहिए और भोजन के साथ या बिना लिया जा सकता है। उपचार की खुराक और लंबाई उस स्थिति पर निर्भर करेगी जिसका आप इलाज कर रहे हैं। कभी-कभी यह उपयोग और गैर उपयोग के चक्रों में होगा। सबसे अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए इस दवा को समान अंतराल पर लें और जब तक आपका नुस्खा समाप्त न हो जाए तब तक इसका उपयोग जारी रखें, भले ही कुछ दिनों के बाद आपके लक्षण गायब हो जाएं। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो संक्रमण वापस आ सकता है और यदि आप खुराक लेना भूल जाते हैं तो आप संक्रमण के अपने जोखिम को बढ़ा सकते हैं जो आगे के उपचार के लिए प्रतिरोधी हैं। अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या संक्रमण ठीक नहीं होता है या यदि यह खराब हो जाता है। इसे लेने से एक घंटे पहले या दो घंटे के भीतर एंटासिड उपचार लेने से बचें। इस दवा के सबसे आम Side effects में पेट दर्द, सिरदर्द और मतली शामिल हैं। आप अपने डॉक्टर से इन प्रभावों को रोकने या कम करने के तरीकों के बारे में पूछ सकते हैं। अगर आपको रैश, होठों, गले या चेहरे पर सूजन, निगलने या सांस लेने में तकलीफ, चक्कर आना और जी मिचलाना जैसी एलर्जी के लक्षण दिखाई दें तो दवा लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर को सूचित करें। अगर आप गर्भवती हैं तो AF 200 Tablet न लें जब तक कि आपके डॉक्टर ने आपको ऐसा करने के लिए न कहा हो। अपने चिकित्सक को सूचित करें यदि आपके पास दिल की विफलता, कमजोर प्रतिरक्षा प्रणाली, एच I V, AIDS सहित गुर्दे की समस्याएं या यकृत की समस्याएं जैसे पीली त्वचा, पीलिया का इतिहास है। यह दवा आपके लिए उपयुक्त नहीं हो सकती है। यदि आपका उपचार एक महीने से अधिक का है तो आपका डॉक्टर आपके लीवर के कार्य की निगरानी कर सकता है। यह दवा आपको चक्कर आ सकती है, इसलिए सुरक्षित होने तक मशीनों को न चलाएं या संचालित न करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।